Indian Myanmar friendship bridge पे देख सकते हैं कि यहाँ पे कितना मोटा ताला लगा हुआ है। ये ताला कब खुलने वाला है, कब ये ब्रिज ओपन होगा और सारे टूरिस्ट बाई लैंड म्यांमार में एंटर कर सकेंगे। तो ये ताला कैसे कब खुलेगा जानते हैं। अभी उससे पहले देखिए कि यहाँ पे नदिया में अभी पानी बिल्कुल कम है और ये नदिया ही बॉर्डर है इंडिया और म्यांमार के बीच में। तो यहाँ लोकल्स लोग देखिए कैसे फिशिंग कर रहे हैं, मछलियाँ पकड़ रहे हैं और उस साइड म्यांमार साइड में लेडीज कपड़े भी धो रही हैं। और ये है जीरो लाइन पिलर दूसरी साइड से। तो आइए जानते हैं कि india myanmar friendship gate का ये ब्रिज कब ओपन होगा। तो दोस्तों आज के थंबनेल से आप समझ ही गए होंगे। तो ये देखिए यहाँ पे मैं आपको मेल आईडी दिखा रहा हूँ जो मैंने अभी अभी एक घंटा पहले मेल किया था इमिग्रेशन वालों को, उसका रिप्लाई। उससे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि बहुत सारे ऐसे कमेंट्स आ रहे थे घर बैठे visa ऑनलाइन कैसे लेना है इस वीडियो पे, और जो India to Myanmar by road बहुत सारे आपने प्यार दिया, लाखों में व्यू आए, कमेंट्स भी आए, वहाँ पे भी सबसे ज़्यादा कमेंट्स यही थे जो लोग ये सेम टूर करना चाहते हैं तो वो हर कोई जानना चाहता है कि क्या अभी हम म्यांमार में बाई लैंड बॉर्डर जा सकते हैं या फिर नहीं जा सकते, क्योंकि कोविड के बाद से लैंड बॉर्डर बंद कर दिया हुआ था। तो यहाँ देख सकते हैं आप, हाईलाइट करके बता रहा हूँ सर, लैंड बॉर्डर ओपन है इंडिया टू म्यांमार, यहाँ बंद है। तो सबसे ज़्यादा देख सकते हैं यही कमेंट थे। तो मैंने सोचा कि इस पे क्यों ना एक छोटी सी वीडियो बना दूं कि आप खुद कैसे जान सकते हैं कि बॉर्डर के रास्ते अभी रास्ता खुला है या फिर बंद है। तो दो मिनट में आप सीधा इमिग्रेशन वालों को मेल करके जान सकते हैं, या फिर आप how to apply जो साइड है म्यांमार की ऑफिशियली साइड पे जाके भी आप जान सकते हैं। तो ये देखिए, ये जो मेल मैंने अभी किया है आज ही ग्यारह उनसठ पर, sir I am YouTuber, I have taken Myanmar tourist e visa online from India, can I enter Myanmar Tamu land port. तो ये ऑफिशियल मेल आईडी है और उनका रिप्लाई भी आया है, thank you for your inquiry, currently e visa available for entering through Yangon and Mandalay international airports and it is unavailable enter Myanmar through other international border check point. तो अभी सिर्फ एयरपोर्ट के रास्ते ही हम लोग जा सकते हैं म्यांमार में, कोई भी लैंड बॉर्डर नहीं खुला है। तो यहाँ से आप मेल करके खुद दो मिनट में जान सकते हैं। तो ये मेल आईडी आप यहाँ से भी देख सकते हैं, नहीं तो आप ये जो मैंने यहाँ पे साइट का लिंक दिया हुआ है कि आप visa कैसे अप्लाई कर सकते हैं, तो ये देख सकते हैं इमिग्रेशन का जो मेन ऑफिशियली वेबसाइट है, यहाँ नोटिस में जाना है, पोर्ट टू एंट्री में जाएंगे तो यहाँ पे आपको अवेलेबल पोर्ट एंट्री का जो भी ऑप्शन रहेगा वो यहाँ पे मिल जाएगा। अभी देखिए Yangon Mandalay only international airports का है। तो कॉन्टैक्ट अस में जाते हैं तो यहाँ पे देखिए ये मेल आईडी है, इस मेल आईडी पे आपको मेल करना है। जो भी इंक्वायरी चाहिए उसमें अगर आप full name, mail ID, nationality, visa type, passport number, travelling date वगैरह अगर ये डाल देते हैं तो और भी आपको डिटेल में जानकारी मिल जाएगी। तो देख सकते हैं दो घंटे पहले ही मैंने मेल किया था, ग्यारह उनसठ पर आठ तारीख है, आज का ही दिन किया था, तो बारह तेरह पे एक घंटे बाद रिप्लाई आ गया है। तो तुरंत रिप्लाई करते हैं। और visa अप्लाई कैसे करना है इसका वीडियो तो आपने देख ही रखा है, लेकिन इस साइट पे जाकर आपने अगर देखना चाहते हैं कन्फर्म तो कैसे आप देख सकते हैं कौन-कौन सा पोर्ट खुला है। और कुछ दोस्तों के ये क्वेश्चन थे कि अगर हमारे साथ चाइल्ड जा रहे हैं, बच्चे जा रहे हैं, तो उनकी इंफॉर्मेशन कैसे भरनी, वो भी मैं आपको बताता हूँ। जैसे ही साइट पे अप्लाई करने के लिए जाएंगे, सबसे पहला कोविड का ही पेज है, तो यहाँ पे आपको कोविड के जो वैक्सीनेशन आपने करवाई है उसकी डिटेल डालनी है। उसके बाद ट्रैवल इंश्योरेंस है, ये आपको पचास डॉलर की करवानी है, इसकी इन्फॉर्मेशन यहाँ डालनी है और इसकी फ़ाइल जो है वो अटैच करनी है। तो देख सकते हैं ऐसा ये डम्मी आपको दिखा रहा हूँ, ऐसा सर्टिफिकेट रहता है इंश्योरेंस का, और इसका जो नंबर ऊपर है वो यहाँ पे हमें नंबर फिल करना है। अभी मैं ऐसे ही डाल रहा हूँ, मैंने नहीं जा रहा हूँ, ना ही कोई इंश्योरेंस करवाई है, तो नेट से ही मैंने डमी नंबर उठाया है। तो यहाँ पे आप जैसे ही सर्टिफिकेट नंबर भरेंगे, डेट भरेंगे, कौन सी डेट से इंश्योरेंस लिया है। चूज़ फाइल में मैं कुछ भी यहाँ पे चलो अपना कोविड का सर्टिफिकेट ही डाल देता हूँ। उसके बाद ये सिक्योरिटी वेरिफिकेशन नंबर डालना है, ये समझ में नहीं आ रहा तो आप रिफ्रेश करके दूसरा देखिए अभी नंबर आ गया है, तो यहाँ डाल के नेक्स्ट करेंगे तो यहाँ देखिए एंट्री इंफॉर्मेशन का नेक्स्ट जो खुल जाता है। और यहाँ सबसे पहले आपको अपनी कंट्री डालनी है, क्योंकि हर कंट्री के लिए अलग प्रोसीजर रहता है, किसी के साथ अच्छी बनती है, किसी के साथ नहीं बनती, हर कंट्री का अपना हिसाब है। तो हमें यहाँ पे अपनी इंडिया कंट्री, उसके बाद मेल आईडी आप यहाँ पे डाल दीजिए, और जैसे ही आप सेलेक्ट पोर्ट ऑफ एंट्री करेंगे तो यहाँ पे आपको पता चल जाएगा कौन-कौन से पोर्ट से आप जा सकते हैं। तो यहाँ पे भी देख सकते हैं सिर्फ दो ही ऑप्शन है, यंगन और मैंडले इंटरनेशनल एयरपोर्ट का, कोई भी लैंड पोर्ट का अभी ऑप्शन नहीं है यहाँ पे। और साइड पे एंट्री और एग्जिट ये भी कुछ इंस्ट्रक्शंस हैं। और इसके बाद हम नेक्स्ट करते हैं तो टर्म एंड कंडीशन का पेज खुलता है, इसे एग्री करते हैं। तो यहाँ से आप visa अप्लाई करने के लिए अपना जो डिटेल है वो भरेंगे। और उसके नीचे दोस्तों स्क्रॉल करते हैं तो देखिए चिल्ड्रन इंफॉर्मेशन यहाँ पे है। इस पे आप अगर ऐड चाइल्ड इंफॉर्मेशन करेंगे तो यहाँ आपको पता चल जाएगा कि अगर आपके बच्चे की एज जो सात साल से कम है तो आप सेम पासपोर्ट पे उसकी जो इन्फॉर्मेशन है यहाँ पे दे सकते हैं। बच्चे का नाम है, डेट ऑफ बर्थ है और जेंडर है, बस ये आपको डालना है।